अज़ो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम आपके साथ बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी रेसिपी शेयर करने वाले हैं अंडे आलू का सालन तो आपने कई बार खाया होगा आज हम बनाने जा रहे हैं अंडे आलू की बहुत ही यूनीक सी सबजी जो बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी है और फटा फट से बनके रड़ी हो जाएगी आप पांच मिनट में बनाकर तयार कर सकते हैं तो रेसिपी को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को फुल देखिएगा और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएग तो चलिए रेसिपी स्टाट करते हैं हमने यहां पर एक पैन चड़ा दिया है और इसमें 3 टेबल स्पून ऑईल डाल दिया है गरम होने के लिए और अच्छी तरह से गरम हो चुका है देखिए और यहां पर हमने दो छोटे साइस की प्याज ली थी और इसको बारिक बारिक काट लिया था और कप में मेजर करेंगे तो यह एक कप है इसको हम इसमें डाल कर सौटे करेंगे इसको लाइट पिंक कलर का हमें करना है तो कुछ सेकेंड में ही यह अपना कलर चेंज कर लेगी प्याज अब हम इसमें यह तीन से चार हरी मिर्चे बारिक काट के इसमें एड कमें चीक हमने बड़ता अलू लिया था और उसको इस तरह से देख्य क्योंच सेप शkit पीसिएगा है पतले पतले चोस्वा थे क्यूबस में इसको में डाल के अधे प्यास के साथ अलू को भी हम इसी तरह क्योंचे चैनल तब तर सीमें चाहला हाफ़ा यह जिए अंधे गया आप देख सकते हैं आलू का भी कलर चेंज हो रहा है यह बहुत ही सिंपल और बहुत ही फटा-फट से बनने वाली लेसिपी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है एक बर इसको जरूर बना कर देखिएगा यह देखिए प्याज और आलू हमारे अच्छी तरह से बालेंगे टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए हम इसमें अपने टेस्ट के कॉर्डिंग नमक एट कर देंगे यहां पर हमने वान टीस्पून नमक डाला है आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग इसमें नमक डालीजी और अब हम इसमें यहां पर हाफ टी इतने बारी कालूप गल्ले में टाइम नहीं लगता है अब यहां पर हम इसमें एक पैकेट यह मैगी मसाला मैजिक है लिया है हमने यह एक पाउच इसमें डाल देंगे बहुत ही अच्छा और बहुत ही अमेजिंग से इसमें टेस्ट आने वाला है बहुत मज़ेदार सी इस आई बर बना के खाई होगी एक बर इस तरह से अंडे की सब्सक्राइब बना कर देखिए आप इसका टेस्ट भूल नहीं पाएंगे यहां पर हमने दो अंडे लिए है इसको अची तरह से फेट लेंगे और फेट कर इसमें उपर से इस तरह से डाल देंगे बहुत ही कम ताकि सारे मसाले और नमक एग में मिक्स हो जाएं और इसको मिक्स करके हम ढ़क कर एक मिनट के लिए पकने देंगे बिल्कुल लो फ्लैम पे तो एक मिनट हो गया है ये देखिए लबजी हमारी अच्छी तरह से पक रही है साइट से ओल म दिक्षाई दे रहा है अब हम इसक और जो भी एग है यह अच्छी तरह से बुर्जी की फॉम में आ जाएगा इसको चलाते हैं हमें थोड़ी देर के लिए और इसमें पकाना है कम से कम एक मिनट के लिए इसको इसी तरह से लो फ्लेम पे भून लेंगे एक मिनट हो गया है आप देख सकते हैं अंडा भी अच्छ आने के लिए रेडी है इसमें हम थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरी धनिया एड कर देंगे यहां पर और उसको भी मिक्स कर लेंगे अंडे आलू की सबजी बनके रेडी है बहुत ही कम इंग्रीडेंट में बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी रेसेपी एक बार इसको आप ज पराठे के साथ या दाल के साथ भी दाल बनी हो तो आप यह सिंपल सी सब्सी फटाफट से बना लीजिए और इसका टेस्ट लीजिए आपको यह रेसेपी कैसी लगी हमें कॉमेंट में जरूर मेंशन करिएगा और रेसेपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और शेय में तब तक के लिए बी हेल्दी बी हैपी थैंक यू